नमस्कार दोस्तों, मैं V Chaturvedi Pathfinder education YouTube channel पर आप सभी मित्रों को स्वागत करता हूँ। मित्रों, सूचनाएँ शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यदि हमारे चैनल पर आप प्रथम बार हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा लें, जिससे कि शिक्षा जगत की जो महत्वपूर्ण अपडेट्स हैं वो आपको प्राप्त हो सकें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज सैंतीस हज़ार शिक्षकों की जो भर्ती है उसके बारे में भी दिया गया है कुछ सूचना। शुरू करने से पहले आज का सुविचार, सफलता सुबह जैसी होती है, मांगने पर नहीं जागने पर मिलती है। इस नाते मित्रों हमें जागना पड़ेगा और हम जागेंगे तभी सफल होंगे। आगे बढ़ते हैं। पहली सूचना निकल के आ रही है, चालीस हज़ार यूपी ट्रिपल एस सी से चालीस हज़ार पदों पर शुरू होगी भर्ती। विभाग त्रुटि रहित प्रस्ताव भेजे तो चालीस हज़ार पदों पर शुरू होगी भर्ती। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस बात से स्पष्ट करने का प्रयास किया जा रहा है कि जिन विभागों से मांगा जा रहा है अधियाचन, उनके जो आ रहे हैं अधियाचन उसमें त्रुटियां हैं, जिसकी वजह से यूपी ट्रिपल एस सी भर्ती नहीं निकाल पा रहा। शासन के कई विभागों से रिक्त पद भरने के प्रस्ताव अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भेजने में रुचि नहीं ले रहे हैं। जो भर्ती प्रस्ताव भेजे जा रहे हैं उनमें खामियां सामने आ रही हैं, इससे भर्ती आगे नहीं बढ़ पा रही है। इस तरह से देखा जाए तो जब यह आयोग और अधिकारी नॉर्मल बात नहीं सुन रहे हैं मुख्यमंत्री जी की, तो नॉर्मल वे से जो साधारण नागरिक हैं उनकी बात कैसे ये लोग सुनेंगे, ये एक प्रश्न चिन्ह है। हालांकि यूपी ट्रिपल एस सी ने यह जो बात है इसको संज्ञान में लिया है और कहीं ना कहीं यह मुख्यमंत्री तक यह बात पहुंच भी गई है। आपको पुनः याद दिलाना चाहूँगा मित्रों कि यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा पेट की परीक्षा पीईटी कराई जाएगी, जिसके द्वारा ये जो पद आप देख पा रहे हैं इस पे भर्तियाँ की जाएगी, यानी चालीस हज़ार जो पद आने वाले हैं उनमें भर्तियाँ की जाएगी। तो आप सभी पेट की तैयारी जो है तो महत्वपूर्ण मानते हुए और उसकी तैयारी अच्छे से करते रहें। दो तीन वर्ष पहले अधियाचन भेजा गया था, जो उसमें त्रुटियां थीं। अभी जो आ रहा है उसमें भी त्रुटियां इन्होंने बताई, अब संशोधित करने की बात भी कह रहे हैं। नए सिरे से भेजने के निर्देश दिए गए हैं अधियाचन को। नए सिरे से रिक्त पदों की स्थिति जोड़कर प्रस्ताव आने पर रिक्त पदों की जो संख्या है वो लगभग चालीस हज़ार के अधिक हो सकती है। यानी जो आने वाली भर्ती है वह यूपी ट्रिपल एस सी से वह लगभग चालीस हज़ार प्लस जो है पदों पर भर्ती होगी।
ऐसी भर्ती कार्रवाई आगे बढ़ने में मुश्किल आ रही थी। अधियाचन में त्रुटि होने की वजह से विभागों से त्रुटि रहित भर्ती प्रस्ताव भेजने का आग्रह किया जा रहा है और इसके बाद ही जो भर्ती है वह आगे बढ़ पाएगी। और सबसे ज़्यादा जो अवसर है परिवार कल्याण विभाग, राजस्व विभाग और विकास एवं पुष्टाहार विभाग आदि में पदों की संख्या सर्वाधिक बताई जा रही है। तो इस तरह से मित्रों यूपी ट्रिपल एस से एक बड़ी भर्ती आपके सामने आपको देखने को मिलेगी जल्द ही। और जैसा कि आ, आप देख भी पा रहे हैं, आयोग के चेयरमैन प्रवीण कुमार ने मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी को इस संबंध में पत्र लिखा। उन्होंने भर्ती प्रस्तावों की विसंगतियों का उल्लेख करते हुए इसे दूर करने के लिए अपने स्तर से विभागों को निर्देश देने का आग्रह भी किया। चेयरमैन मुख्य सचिव को लिखा पत्र। तो चेयरमैन ने मुख्य सचिव को यह पत्र लिख करके स्पष्ट किया है कि जो ये त्रुटियाँ हैं अधियाचन में, वह उन आयोगों से, उन विभागों से समाप्त करने के लिए कहा जाए, ताकि जो है जो भर्ती प्रक्रिया है वह आगे बढ़ सके। इस तरह से आप देखेंगे जो पदों की संख्या है उसका भी आज न्यूज़ पत्र में विवरण दिया गया है। जैसे परिवार कल्याण विभाग में दिया गया है 9222 पद, राजस्व परिषद में 6028 पद, बाल विकास पुष्टाहार में चौंतीस सौ उनचास पद, प्रतिष्ठित एवं सेवा योजना कार्यालय में बाईस सौ अड़सठ और ग्राम विकास विभाग में लगभग सोलह सौ अट्ठावन पदों की संख्या स्पष्ट की जा रही है। तो यह एक विवरण है आपके सामने जो कि चालीस हज़ार पदों को सम्मिलित किए हुए है और किस किस विभाग से कितनी वैकेंसी है उसको स्पष्ट करता हुआ। आगे अगर देखें तो उसी में पाएंगे आंतरिक लेखा विभाग परीक्षक में 1303, गन्ना एवं चीनी विभाग में दस सौ छाछठ, शिक्षा निदेशक बेसिक में दस सौ पचपन पदों की संख्या बताई जा रही है। तो इस तरह से मित्रों आप देखेंगे कि यह एक बहुत बड़ी वैकेंसी यूपी ट्रिपल एस सी से बनकर आपके सामने आने वाली है। तो आप इसकी अच्छे से तैयारी करें और जल्द ही आपको यह बड़ी वैकेंसी देखने को मिलेगी। अगली जो सूचना मित्रों निकल के आ रही है वो आ रही है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से। 328 पदों पर सीधी भर्ती करेगा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग। छह प्रकार के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आज से, आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 24 सितंबर है। इस तरह से मित्रों 328 पदों पर लोक सेवा आयोग से जो सीधी भर्ती है उसका फॉर्म फिलिंग का काम शुरू हो गया है। जो भी आवेदन करना चाहते हैं मित्र वो इसमें आवेदन कर सकते हैं अपने अर्हता को देखते हुए। और कई अच्छे विभागों से इसमें वैकेंसी देखने को मिल रही है। कई अच्छे विभाग ऐसे हैं, कुल छः विभाग बताए जा रहे हैं और उनसे वैकेंसी आपको यहाँ स्पष्ट की गई है।
उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने छह प्रकार के 328 पदों पर सीधी भर्ती शुरू करने जा रहा है। आयोग अपनी साइट पर मंगलवार को इसका विस्तृत विज्ञापन जारी करेगा और साथ ही ऑनलाइन आवेदन की भी प्रक्रिया को शुरू करेगा। यानी आज से आपको इसका डिटेल भी आयोग की साइट पे मिल जाएगा और आज ही से जो आयोजन प्रक्रिया है वह भी शुरू हो जाएगी। प्रशासनिक निदेशालय के तहत उत्तर प्रदेश चिकित्सा विभाग आदि में आप देखेंगे कुल छः विभाग ऐसे हैं जिनमें की भर्तियाँ बताई जा रही हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से, और डायरेक्ट भर्ती यानी सीधी भर्ती की बात इसमें कही जा रही है। तो जो भी मित्र इसमें आवेदन करना चाहते हैं, आज से आवेदन शुरू है, आवेदन वो कर सकते हैं और अपना जो शैक्षिक अर्हता है उसको स्पष्ट कर लेंगे, उसी के अनुसार आवेदन करेंगे। आगे इसी में देखेंगे 24 दिसंबर तक आवेदन होंगे। इसमें आयोग की ओर से छह प्रकार की सीधी भर्ती है। इसमें उत्तर प्रदेश गृह विभाग, उत्तर प्रदेश रेडियो सेवा के तहत रे, सहायक रेडियो अधिकारी आदि छह पदों पर मित्रों, छह प्रकार के पदों पर भर्ती प्रक्रिया आयोग के द्वारा शुरू किया जा रहा है और यह बहुत ही महत्वपूर्ण और अच्छे पद हैं। इन्हें आप आ, देख सकते हैं और आज डिटेल आपकी आयोग की वेबसाइट जो है उस पर उपलब्ध भी रहेगा। तो आप जो भी इसमें अभ्यर्थी फॉर्म भरना चाह रहे हैं वो फॉर्म भर दें। अगली जो सूचना आ रही है मित्रों, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद विभाग से आ रही है। टीईटी आजीवन मान्यता के संबंध में आदेश का इंतजार। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की ओर से देश भर में शिक्षक पात्रता परीक्षा की आजीवन मान्यता के संबंध में प्रदेश सरकार को केंद्र के आदेश का इंतजार है और निर्देश मिलते ही यह जो वैधता है वह आजीवन कर जाएगी। तो यह जो अपडेट है मित्रों, यह बहुत महत्वपूर्ण है। जो भी अभ्यर्थी टेट की परीक्षा देते थे उनका टेट का जो मार्कशीट है वो एक निश्चित वैलिडिटी रखता था। उसके बाद उसकी वैलिडिटी समाप्त होते ही उन्हें फिर से परीक्षा देनी पड़ती थी। इससे उन्हें मुक्ति मिल जाएगी और वो परीक्षा में एक बार क्वालिफाई करके आजीवन परीक्षा से बच सकते हैं और अपनी तैयारी आगे कर सकते हैं। परीक्षा की आजीवन मान्यता के संबंध में प्रदेश सरकार को केंद्र के आदेश का इंतजार है। दिशा निर्देश मिलने पर ही प्रदेश की टीईटी के नियमों में बदलाव की प्रक्रिया सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकरण की ओर से शुरू की जा सकेगी। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकरण अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि आदेश अभी नहीं मिला है और आदेश मिलते ही यह प्रक्रिया पूरी, पूरी कर ली जाएगी। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकरण ने अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि केंद्र सरकार की ओर से प्रदेश सरकार को इस बारे में अभी दिशा निर्देश नहीं मिले हैं। दिशा निर्देश मिलते ही टीईटी उत्तीर्ण होने के प्रमाण पत्रों की आजीवन मान्यता को लेकर नियमों में संशोधन किया जाएगा। पूर्व में टीटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए अभी स्थिति स्पष्ट नहीं है।
इसके संदर्भ में कानूनी सलाह ली जा रही है और अगर सब कुछ सही रहा तो उनकी भी जो वैलिडिटी है वो बढ़ा दी जाएगी, टेट या हो या सी टेट हो। अगली सूचना आ रही है टीजीटी कला में फाइनल आर्ट वालों को शामिल करने की मांग। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की टीजीटी कला की भर्ती में बीए फाइन आर्ट्स को शामिल करने की बात को लेकर के अभ्यर्थी अड़े हुए हैं और वो चाह रहे हैं कि उसको भी उसमें शामिल किया जाए। अगली सूचना निकल के आ रही है, पहले दिन इक्यावन चयनितों का अभिलेख सत्यापन। यह है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से एलटी ग्रेड परीक्षा से संबंधित है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में एलटी ग्रेड प्रशिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 के तहत सामाजिक विज्ञान विषय में चयनितों के शैक्षिक दस्तावेजों का सत्यापन कार्य शुरू हो गया है। पहले दिन इक्यावन चयनितों का अभिलेख सत्यापन हुआ। आयोग से लगभग चार हज़ार दो सौ तिरालीस अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देने की प्रक्रिया चल रही है। जैसा कि दिया है, प्रथम पाली में 45 व द्वितीय पाली में लगभग 46 अभ्यर्थी पहुँचे और सत्यापन प्रक्रिया कराई। जो सत्यापन प्रक्रिया है लगभग 17 दिसंबर तक चलेगी। अगली सूचना मित्रों मिल रही है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से। कर्मचारी चयन आयोग की C H S L tier two में सफल अभ्यर्थी होंगे शामिल। तो 2018 की जो सी एच एस एल की परीक्षा है उससे संदर्भित करके यह सूचना निकल के आ रही है। यह एक महत्वपूर्ण अपडेट है। जो टीयर टू में अभ्यर्थी शामिल हुए थे उन्हीं के बारे में है। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से सी एच एस एल 2018 टीयर टू परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों के लिए स्किल टेस्ट 26 नवंबर को शुरू हो रहा है। मध्य क्षेत्र के सात शहरों में होगा स्किल टेस्ट के लिए यूपी में पाँच और बिहार में दो केंद्र बनाए गए हैं। अगली सूचना माध्यमिक शिक्षा चयन आयोग की है। टीजीटी पीजीटी की जो नई संशोधित विज्ञापन आने वाले हैं उसके संदर्भ में आपको कल अपने चैनल के माध्यम से हमने शाम को ही बता दिया था। डिटेल अगर आप देखना चाहें तो वीडियो है हमारे चैनल पे, आप उसको डिटेल देख सकते हैं। उसमें यही स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है कि जो नई विज्ञापन हैं 20 दिसंबर के पहले पहले जारी हो जाएंगे। एक स्थिति यह बताई गई है और दूसरी बताई गई है कि जो पोस्टों की संख्या है भर्ती में जो पदों की संख्या है वह भी बढ़ेगी। सूचना सुनने के लिए मित्रों आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।